पंजाबी पाश चानल जुड़े सारे ही सिख्यार थी आनों प्यार परी सत श्री अकाल जी स्पीरिये स्टडी चैनल आप सबनों जी आया आख दै आपने इस चैनल ते असी कर रहे हैं पंजाबी विश्चे दी त्यारी जिससे विछ हुन साधे चाल रहे हैं इस तो पहला आसी मौक टेस्टी सीरीज कीती है 75 तक मौक टेस्ट कीते ने ते नाल दी नाल ही कर रहे हैं थियोरी लेक्चर जिनने भी मौक टेस्ट आपकरे ने उनना सारे अंदा जड़ा लिंक है प्ले लिस्ट का लिंक है उतानों मिल जाएगा इस वीडियो दे आई बटन ते इस से नाल नाल जो भी थियोरी लेक्चर जिनने उनना दियां भी प्ले लिस्ट बान चुकिया ने ते उनना दे लिंक्स मिल लेंगे इस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विचो ठीक है जी असी कर रहे सी सूफी काव इस तो पहला सी बाबा फ्री जी जोके शुरुआती कवी ने सूफी काव दे ओसी कर चुकिया ते आज जसी करन जा रहे हैं सैकेंड नंबर दाट इस सूफी कवी शाह हुसैन इनना दे जीवन ना सबंदे ते पक्खा सी जानांगे जोके इमतिहां आंदे पक्तू सडेली जानने काफी जुरूरी ने ठीके जी आस शाह हुसैन सब तो पिलाइना ने जनम दी कल कर दे हैं 1549 स्वी दे विच इना दा जनम होया सी लहौर विखे ते इना दी मौत होई सी 1593 स्वी विच ठीक है इस ना इस बंदित जड़े डाउट सीगे स्टूडेंस नो ता आपपा 1593 ही मनागे क्योंके बिए दियां बुक से विच वी ते पंजाब स्कूल एजुकेशन बॉर्ड दियां बुक से विच वी सानू तरान में ही मिल दे हैं ठीक है ते उस एकोर्डिंग जड़े ना दी कुल उमर है होगी 54 साल ठीक है जी एक कोशन त्यान नाल कर ले हो कुल उमर वाला एक कोशन आकसर ही पुछ है जान द ते उना दे पिता दा नाम सी शेक उस्मान तड़ा ठीक है जो के असल दे विच हिंदू सी गे पहला ता एक कोशन भी आजान दा है के शाह हुसेन दे जड़े वड़े वड़े रे सी हो किस तरम नाल सबंदिसन ता उती तुसी लगाऊंगे हिंदू तरम नाल क्योंकि बाद और ने ते अल्मोस्ट हारे कोशन ही पुछा गया एक्साम दे पाकतों सो बी कियरफुल ते आनल सारा लेक्षे तो सी सुनने है हां जी सबतों पहला मुडली विद्या दी गल करिये ता इना ने मुडली विद्या प्रापर कीती अबू बकर तो ते शेख बहलोल तो ठीक है इना ने बैद कीती थी ते इस तो बाद यह दोना दे नाम चंगी तरह याद रख लेने ने एक हो राएगा अगे उद्या पगल कर देयां चीज दंगाग दे विच रख लेने किस तरह दी आप्शन आएगी पेपर दे वीच ओ देटे डिपेंड कर दे ओके ते कई जगते 17 साल भी मिल जानदा है ठीक है जी नेक्स्ट एक उसी आप दे पदते वीजरूर चेक कर लेना इसनो अगे है जी हजरत दाता गंज बक्ष दे मजार ते चली है करते ठीक है उनने बहुत ते करडि टपस्या की किती सी ठीक है तां जड़े एसी गे गंज बक्ष जी दाता गंज बक्ष दी इना दे Gewी मजार सी होते चली है क갈ते सी ते तपस्या कारते सी ओके नेक्स्ट एननने तपस्या किन्य कीती तां इनननने 36 साल अपने जीवन तपस्या दे विच लंगा आए रावी दे कंडे जा रावी दे विच खड़के वी एहे कुरान श्रीफ पाठ सी आओ उचार दे हुंदे सी ठीक है जी ताई चीज तुसी याद रखनी है किन्ने साल चती साल अगे चल दें आप आप सूफी मत दी मस्ती ठीक है ताई नाल दी नाल ही इना उचड़ा सूफी मत दा उपर वावित करदा रहा ते उस दी मस्ती नू मानया इनाने चोवी साल ठीक है क्योंकि बादे मिचे बिलकुल ही शरातों उल्ट चलन लागे सी शरादी पबंदी तों ए बिलकुल परे हो गे सी ते ताँ घर के उस सारा जीवन इना दा मस्ती दा जीवन सी ठीक है जी ताँ तपस्या कारदे कारदे समय ही इनानों एहसास होन लागे सी जड़ियां सूफी काव वालियां ने उस सारी इना दे अंदर प्रगट होन लागे सी तो उस समय तो ही उन्हाने मस्ती दा जीवना लिड़ा हो स्टार्ट करता जी अर्थात प्रमात्मा दे जड़ी मस्ती देविच रहने सी उन्हाना दे नाम दी मस्ती देविच रहने सी ठीक है इस सवार नेक्स्ट वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्वेशन के इन्हानू हाफीज इसे नाम नाल जाने जन्दा है, इसलाम तरम दे विच ए एक उपादी है, जो उसनों जित्ती जन्दी है, जिसनों कुरान श्रीफ कंठ होवे, ठीक है, उन्होंनों हाफिज आख के पुकार जन्दा है, इजित्मान वजों, सतकार वजों, ता ए उपादी शाहुसेन नूं मिल होई सी, इस वबाद जी, शाहुसेन ने काफियां विच तसवफ पेश कीता, ठीक है, एक क्वशन भी आजन्दा है कि की पेश होया उन्होंना यहां काफियां दे विच, अगे चाल दे आपाँ, शाहुसेन दी कवता दे किड़े तिन लच्छन है, तसवफ की यां ते इस त इस ता मतलब है सूफी वाद, के सूफी कभियां वाले केड़े उन्होंना दे विच लच्छन सी, उन्होंना दी काफियां दे विच लच्छन सी, ठीक है, अपकर क्यों शरादे करडे निजम सी के उन्हांनू मननतों हो, आकी सी के उन्हांनू नहीं मान दे सी, ठीक है, ते वो खुलनू मानना जौन दे सी, इस तोबर मौसी की, मौसी की मतलब राग गांदी वर्तो, क्योंकि पहला संगीत नू गल्त समझा जान दा सी, ठीक है, पबंदियां लगाईयां जान दियां सी गियां, पर जोदों तो शाह हुसैन ने अपनी दचना शुरू कीती ता इना ने आपनी या काफियां दे विछ केड़ा लचन वर्तियां मौसी की, मीन्स की उनना नू गाया जा सक्दा थी, जा सक्दा है, सौरी इस सबाद इबामी मकबूलियत, इबामी मकबूलियत, इबाम अबाम कहने है, अबाम मतलब आम दुनिया, लोकाई, लोक, इबामी मकबूलियत, मतलब उनना ने रचनामा दे विछ जड़े पाक सी गे, ओ आम लोक का नाल सबंदत सी ते, जिनना नू किसा हुंगा रासी, ज जीवन दा लोक जीवन दा ओके ता ए तिन्ने लच्छन तुसी याद रखने ने एक वशन बहुत जादा इंपोर्टेंट है इससो बाद मादोलाल नादे एक ब्रह्मन मुंडेनाल उनना दा प्यार सी जो के शादरे दा रहन वाला सी जित्थे शाह हुसेन दी मौत होई सी शा हुसेन तो ठीक है जैने तीक साल तो होई गई एवरेज मन के चलिए अपा ता लिख्या मिल दा सानू अठटी साल छोटा सी ते उस नाल शाह हुसेन जीदा प्यार सी ते ओ इन्ना दे नाल ही रहन दा सी ते उन्ना दे इस प्यार करन शाह हुसेन नू जाने गया मादोलाल ठीक है इस नावनाल शाह हुसैन नो जाने आजन दसी इस तो बाद कि उनना ने किड़े कड़े पड़ा दा जिकर कीता है अपनी कवता दे विच एक कोशन बहुत इंपोर्टेंट है जी बुले शादा ए अलाग गया बाकी सारे कवियां दा अलाग गया सूफी का वियां दा सौरी बट शाह हुसैन दा अलाग गया ताँ शाह हुसैन ने अपनी कवता दे विच जड़े पड़ा सूफी कावदे पेश कीते ने ओ सिर्फ तन ही करे ने शरीयत तरीकत दे मार्फत इस चीज नो तुसी त्यान दे विच रखने है ookey next question is very very important शाह हुसैन दे समकाली कौन सी गया शाह हुसैन दे तां दमोदर पाई गुर्दास जी ते गुरु अरजन देव जी एक दुलापटी वी सी ठीक है इस वाद शाहु सेंदियां काफियां दे विच सब्तों ज़्यादा तरजी किसनों दिती गई है ता सब्तों ज़्यादा तरजी दिती गई है इश्क नू प्यार नू ए सब्तों ज़्यादा उपर वन दे नेक्स्ट शाहु सेंदियां मस्ती दा कवी वी कहा जन्द है किसनों येस वेरी गुड शाह हुसेन नों ओके जो बुल्ला है उसनों अधवैत वादी कवी के है जन्द है अगे चाल दें आपा मौला बक्ष कुष्टा हुण ए अलाग जिड़ा इना ने विचार देता मौला बक्ष कुष्टा ने इना ने रागां बारे टिपने कीती है कि जो शाह हुसेन है उसियां काफियां दे विच सानों पैंती राग मिल देने पैंती राग गां दे विच इना ने काफियां लिखियाने याद रखियो नाम मौला बक्ष कुष्टा दे अनुसार इस तो बाद शाह हुसेन ने पंजाबी का विच इरानी सब्यता पेश कीती है ठीक है, सिर्फ पामे के मुसलिम नाल सबन्दित सी गया ना था मुसलिम सब्याचारदे नाल बट फिर भी इना ने इरानी सब्यता जड़ी उसनू पेश कीता है पंजाबी सब्याचारदे विच पर ज़्यादा तर जड़ा अंच मिलदा है ओ पंजाबी सब्या चारदा ही मिल दें जो भी अनने पंजाबी काव सुफी काव रचया ते नागना इरानी सब्यता भी पेश करी है अगला है जी डॉक्टर हरनाम सिंग शान ते काला सिंग बेदी शाह हुसेन नू पहले पढ़ादा सुफी कवी मन देहन जद के डॉक्टर दिवाना उसनू दूजे पढ़ादा कवी आख देहन तब very very important question this is के डॉक्टर दिवाना ए एक चीज याद रख्यो ए जड़ा इंसान ना डॉक्टर मोन सिंग दिवाना एधी लैदी ही गल कीती हुन दिया ए चीज दमाग देविच फट कर लेनी है सारे ने ठीक है एक ही मन देने के शाह हुसेन दूजे पढ़ादा सूफी कवी है चद के जड़े हनाम सिंग शान काला सिंग बेदी वर के विदवाना और उसनू पहले पढ़ादा सूफी कवी मन देया ठीके जी इस्तों बाद 12 साल तक दाता गंज बक्ष्डे तकी उपर सूफी सिदानतां दा अधियन कीता यसी पहले हैं कीता कि उन्हाने काड़ी तपस्या भी करी सी चल यह भी कट्टे सी उन्हादी मजार होते ते उथे ही इन्हाने सूफी सिदानतां दा अधियन भी कीता स अगला कॉश्चन बहुत जादा इंपोर्टेंट है पीर सदोल्ला पीर सदोल्ला जड़ा नाम है उजुडद है शाह हुसैन दिनाल जो इना दे मुर्षिद बने ठीक है ए पीर जी इना दे मुर्षिद बने सी गे ते इना दे चेले बनके ही इना ने पूरन रूप दे विच स सूफी मात ता है ओतारन कीता सी ता एक क्वेश्ञ तेनन वनगे एनना दे एनना दे मोर्शल वी सी दूसरे नमबर ते सूफी मत संपूरन रूपच्ता आरन की दी अगवाई हेड कीता ता OC पीर सदोला ते तीसरा क्वेश्ञ है जी इनना दे आखरी गुरू रुकेड़ सी ज पुछ पुछ है जा चुकिया कि किस नाल जड़ा जोड़द है लोग कथा दे किस सूर्वीर नाल सबंद जोड़द है शाह हुसेन दा ता उस नामें दुल्लापटी इससी खानी एक अलाग है चलो आप अधर नहीं जाना काफी टाइम लग जाएगा उसनू इससो बाद जी श पहला सूफी कवी सी जिसने शरा दे उल्ट लिखना शुरू किता है क्योंकि इस तो पहला दे मेन ओंदे ने ओ भाबा फ्रीजी ओंदे ने जो के शरा दे कटड़ पाबंद सी गे कटड़ कवी सी हो शरा नो ही मुख राख दे सी पर उनना दे बिल्कुल उल्ट चले उनना तो अगले कवी शा हुसेन जी ठीक है ताँ पहले यह जी सूफी कवी सी जिनना ने शरा दी पबंदी अगी उसनों तोड़या अगला सा ड़ा प्रेशन है लाल कपड़े पैनन करके उसनों लाल हुसेन दे नाम नाल भी जाना जान दा सी और एक क्वेशन दे विच भी पेशन दे नाम नाल भी जाना जान दे जो मा दो लाल हुसेन दे विच होया सी ताँ गर्के मादो लाल हुसेन उससा नाम पहेगा सी पर जारा तरो कपड़े लाल रंग दे पहेंदा सी इस करके लाल हुसेन नाम नाल जाने चन्दा सी I think your doubt is clear now इस सवाजी शाह हुसेन दी मजार कि थे जी लहौर शालीमार बाग दे नेडे है इस मजार दे चड़दे वले पासेनू स्वर्गी बूहा आख दे हन Very very important question कि आख दे हनची चड़दे वले पासेनू स्वर्गी बूहा कि थे है शालीमार बाग दे नेडे ठीक है नेक्स्ट शाह हुसेन नू केड़े काल दा सूफी कभी मनने जान दे ता इत्थे आएगा गुरु नानक काल दा सूफी कभी ठीक है जी हांजी अगे गल करिये अपायना दी रचना बारे शाह हुसेन दी रचना Very important question इनना जो मांदे है सबतो पहला एदे विच भी दो साड़े कोल विचार तरह मने काफियां दी गिन्ती गिन्नी है 112 प्लस एक एकसो त्रेट ता आम जड़े सारे विदवान ने ओं मन्दे ने 103 मतलब जारा तर जड़ियां बोट्स मिलियां ने 103 काफियां ने किसियां शाठ हुसेन दी दूसरा डक्टर मोंसिंह दिवानना डक्टर मोंसिंह दिवानना जड़े मन्दे स के कट करती है unglaub吗 150 ता रक्टर मोंसिंह दिवानना अनी सारे 110 काफियां न은 finely siya दे व्यूम épisode 102 ऐ चीज ही यागиком रखनी है इस Tasवाद Qare, दॉक्टर मोहन सिंग दिवाना उननाई एक पostक मिल दिया मुकम्मल कलाम शाहहुसेण लहौरी ओसा धुनि तुस्ता भ 냄새 गूखे लिटाहल ऋसमें दिवानाई ने दिवान नहीं इसनु दुझे पड़ारा सूफी कवी मन देया, वह सी पहला कर चुकियां, दे इनना नहीं विचार है कि जड़ा शाह हुसेन है, उसनु गीत कारी दी जड़ी देन सी, वह एक रब्बी देन सी, पहला ही उसनु जड़ी गीत कारी है हो, और दी सी सूफी काव द यह तिन्ने चीज़ां तुसी याद रख़़ी है, ठीक है, नेक्स्ट, शाह हुसेन नु पंजाबी दा सूर्दास्वी कहा जानता है, अगेन इंपोर्टेंट कर्शन, नेक्स्ट, मुर्षद बास्ते जड़ा सत्गुर्शबदा ओ किसने शुरू किता सी, ता मुर्षद ल पेली सत्गुर्शबदा जिड़ा हो, शाह हुसेन ने पहली वार वर्त्या सी, सत्गुर्शबद अपने मुर्षद लई अगले हैं जी सुरिंदर कोली जी दा की विचार है, इस वारे किता नवीन पंजाबी दे विच लिखन वाला पहला सूफी कवी है, शाह हुसेन ता ए चीज याद रखनी है कि नवीन पंजाबी वाला जित्थे आ गया, कि नवीन पंजाबी दे विच लिखन वाला पहला सूफी कवी कौन है, ता ओ बचार है जी, सुरिंदर कोली दा शाह हुसेन जी वारे अगे, very important question, केडाओ कवी है, केडाओ सूफी कवी है, कवी नी, सूफी कवी है, जिस दे काव दे विच सानू, पंजाब, पंजाबी दे पंजाबियत दा रंग देखन नू मिल दा है, ता राइट ओप्शन एस, शाह हुसेन अगे, सी व्यू पढ़ देयां, लाजवन्ती रामा क्रिशन दा, एक ही कहरे ने, शाह हुसेन वारे, शाह हुसेन दे काव दे विच सूफी रहासवाद अंदर, पार्ती इरानी मेल देशता है, ठीक है, जित्थे वी गल आगी के, पार्ते इरान दी जड़ी सब बैता, उसन शाह हुसा निया कने, अंदर, बैता, मिल आगी के, एक ही कहरे, व्याद के, शाह हुसेन दे काव दे विच सूफी रहासवाद दा काव है, जित्थे वी यज ग स 갖고 के, लाज़वन्ती रामा क्रिशन दा, वかे, अगला है सड़ा, शाह हुसेन बारे, बारे कीडियां किडियां जानू गला मिल दिया, तो न यह रचनावा बरे केड़े केड़े अलग लग विचार मिल दिया, ओ देख लेगा, ने आप सबतों पहला जो पाशा विपाग है, ठीक है, जान इसनो चोण मियां काफियां संग रहे दे नामनाल भी जणे आंदा, आई रपीट, चोण मियां एकसो स्तारा, इसतो बाद एदि नालसबांदे तो बुक्स सानू मिल दिया, सबतों पहला एड़ा कलाम लिखिया, शाह हुसेन नालसबांदे, तो ओबियस अधिला सबतों ज़्यादा टिपणियां कर दे वारे, उने ही लिखिया हुगा, डॉक्टर मोन सिंग दिवाना ने बवंजा देविच, 1902 देविच मकमल कलाम, शाह हुसेन लहोरी, इसतो बाद 1988 देविच प्यारा सिंग पदम, जिसने लिखिया हुसेन रचनावली, अगे जीत सिंग शीतल, इनाने दे पूरे जीवन ते रचना बारे लिखिया अपनी बुक, 1938 देविच, ते अमरित लाल प शाह हुसेन दी पुस्त के लिखिया है, नेक्स्ट शाह हुसेन दिया, सारिया काफिया धर्जने, केड़े कलाम देविच, कलाम शाह हुसेन, ये नाम याद रखना, ये देविच सारिया काफिया मिल दिया सानू, अगे जी शाह हुसेन हसवादी का भी लिखता रहा थे उसन चायावादी कभी वो जुम्भी जाना जन्दा हुने ये चीज याद रखनी है चायावादी कभी मस्ती दा कभी सूर्दास पंजाबी दा ए सारे नाम की दे लईने शां हुसेन दे लईने इसे ओल्ट जिड़ा बुलेशा उसनों सी अधवैत वादी कभी कहने हु ठीक है जी चायावादी के नूँ के आंगे शाह हुसेन जीनू अगे चाल दे इन्हां परसेद काफियां नो ते आनल जी चो कोस्टन आएड़ा हु आकसर पुछया जा सकता है इननकाफियां दे तुकां भी तान नू मिल सकतने ते इनन दे नाम भी लिखे हुई मिल सकते ने इस करके जो जब परसेद ने स्लेबस या मुक्स से विच्टानों मिल दिया था वो साड़ेली जाननी है बहुत जरूरी ने एक बार उसी भी जरूर पढ़ लानी आए सारियां काफियां क्योंकि गोत्रों हो जोंगे एक बार सारियां दुकाने विच्टा असानी रहेगी दुकानों पहचानन दे लेगी ओके साहिब तेरी बंदी हां चंगी हां जा मंदी हां ठीक है पावेगा दिदार साहिब दा मित्रां दी मिजमानी खतर त्यल्दा लोहु छानी दा मैं पी चोक रांजन दी जाना नाल मेरे कुई चल्ले मन अटकिया बे प्रवादे नाल उस दीन दुनी दे शादे नाल साइच नांदड़े वल तिन्नानु गम कैंता विलोका सब किछ मेरा तूं बंदे आपनों पचान जे तू अपना आप पचाता साहिब दा मिलन असान कै बागे दी मोली है सेना तू कै बागे दी मोली रब्बा मेरे आउगन चितना तरी मुश्कल काट फकीरी दावो निमाने यां दी रब्बा रब्बा हुई सारी यां ही सानू सलेबा सिया बुक्से वीच मिल दी है ने Schmidt question is very important question शाहुसें दी मजारते लगनवाला मेलाँढ। ऑल थे सही говорит you सही ओगे चल दने आपना श्रेद्ण का फीर Stories दे विच सानू विशा मेंफ़ा तब उमिल्दा है एथे रहना नाहीँ अगला क्वेशन भी एक MC की उदे रूबच आया सी I think 10th क्लास दे विच शायद परमात्मा दे नाम नू मेनी टक गी कहके किसने संबोधन कीता मेनी टक गी नाम साई दा ताओ कीता किसने जी? शाह हुसेन ने अगेना दिया होर पर सिद्ध का वितामा दिल दर्दा कीति पूरी त्यान लेना दे नाम अचड़ेओ प्लीज नोट कर लेओ दिल दर्दा कीति पूरी एक दिन तेननों सोपना थीसन गलिया बाबुल बालियाँ वो साईंतों मैं वारियाँ वो प्यारे लाल क्या परवासा दम दा दुनिया तो मर जावना, कोई दम मानले रंग रलियां, तुँ आहो कत वलली कुडिये, तुँ आहो कत वलली बकी नाम साइन्दा रेंदा, कित गुण लगेंगी शोनु प्यारी, अंत खाक विच रलना, केडे देसों आयो नी कुडियो, केडे देसों आयो मौत वटेंदडी रसे, बंदे आपनू पचान, चोड़ी हां दरबार दी, प्यारे बिन राती हुईयां वड्डियां, आगे नै डूंगी, सही सलामत चले जहानू इस तो बाद माये नी कैनू आखा, पले असाथों टोर, मैं पुलियां वे लोका, बुरियां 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 वे, दर लहसे टोई, उते होर ना काई कबूल मियां इस सारियां ही काफियां बहुत जारा प्रसिंद ने ते बाकी सलेबस दे विच ने इस करके इना दे नाम तानू याद होने चाहिए दिया क्योंके बुले शादियां काफियां ते शाह हुसेंदियां काफियां इना दे नाम दे विच काफी वार रलेमा आजंद है, जो के सा प्यारा सिंग पदम पर असल दे विच ए बानी कौन है हां जी येस बाबा फ्रीज जी ने पर प्यारा सिंग पदम किसनों मन्द है शाह हुसेन नू अग्ये जी शाह हुसेन दे गुरुआंदा क्रम एक वेशन भी आ चुक्या है नेट दे पेपर दे विच सब्तो पहला पुदली बिद्य प्रापत कीती है ना तो उस्तवार शेख बहलोल जिनना तो इलम दी सिख्या हासल कीती देन पीर सदवला जो इनना दे आखरी मुर्षद बने जिनना दी अगवाई दे विच इनना ने शरानू completely त्याग था ठीक है ता इनना दे मुर्षद दा नाम भी सा जिए जिए पुच्छी सी गल कलंदरी बैसे दोने ही या कलंदरी ते मलामती दोने ही इन या संपरदामाने पर मलामती चोछी है उस्तवार ज्यादा आर्थ या पार्वाई जो शोन ना दे विच्छों जसी चूस करनी होवे आप्शन अधर्वाईस एक कॉप्शन ही उस दा अर्थ जड़ा आपा शब्दी अर्थ वैसे ही अर्दसन देले ओकी हुंदा है किसे नो फिटकार देना ओके जी ते एथे ही ख़तम कर दें अपना आज दा लेक्चर शाह हुसेन जी बारे आसे के तानों जंगी तरह समझ लग गया होगा सारा लेक्चर जड़िया आए सारियां का वितामारे तुसी जुरूर एक बारी नेगा था इन्दी सारा ने कड़ लेनी याने ते किस सरा न लग गया तानों अपना आज सा लेक्चर लाइक एन कमेंड करके जुरू दस्यों जी ते जेका पसांद आया ता आपने फ्रेंस नाल शेयर करना